नमस्कार, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का dspcoachingcentre में। देखिएगा, आपकी एसएससी में SSC MTS और हवलदार की भर्ती निकली हुई है, जिसमें टोटल 8000 से ऊपर पद है और आपका एग्जाम जुलाई में है। यानी आप लोगों के पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, यदि आप इसकी प्रिपरेशन करते हो तो आसानी से इसको क्रैक कर जाओगे। देखिएगा, हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो देखिएगा 22 मार्च 2022 से इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और इस जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो है 30 अप्रैल, यानी 30 अप्रैल से पहले पहले आपको इसके लिए अप्लाई करना है। और देखिएगा लास्ट डेट फीस पेमेंट, यानी आप फीस पे कर सकते हैं 2 मई 2022 तक। और जो आपका एडमिट कार्ड है वो एग्जाम के, यानी कि एग्जाम के एक हफ्ते पहले डाउनलोड होने लगेगा। और टायर फर्स्ट एग्जाम डेट जुलाई 2022, यानी कि जुलाई में आपका एग्जाम है जो आपका टीयर फर्स्ट है। इसके बाद देखिएगा हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो देखिएगा जनरल ओबीसी वालों के लिए हंड्रेड रुपीज़ है और एससी एसटी पीएच कैंडिडेट्स वालों के लिए कोई भी फीस नहीं है और ऑल फीमेल सभी फ्री हैं, यानी कि ए-, एक भी रुपया आपका फीस नहीं है। और आप फीस किसी भी तरीके से ऑनलाइन ऑफलाइन पे कर सकते हैं। अब देखते हैं हम इसमें वैकेंसी। देखिएगा टोटल जो पद हैं 8000 प्लस, यानी 8000 से ऊपर ही आपकी जो वैकेंसी है। देखिए जिसमें एमटीएस और हवलदार यानी कि दो पोस्ट के ऊपर वैकेंसी निकली हुई है। देखिएगा एमटीएस में आपके 5000 प्लस पद हैं और 3000 के लगभग, यानी कि 3000 के लगभग देखिएगा आपके हवलदार में हैं। और जो एलिजिबल जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो टेंथ पास मांगा हुआ है और आपकी जो एज है एमटीएस के लिए 18 से 25 साल है और हवलदार के लिए 18 से 27 साल है। और इसके अलावा आपको जो एज रिलैक्सेशन है वो गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार मिल जाता है, यानी extra age as per rules, यानी गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाता है। जैसे कि ओबीसी वालों को 3 साल का मिलता है और एससी वालों को 5 साल का मिलता है। इस प्रकार से आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। और कंप्लीट डिटेल जानने के लिए आप नोटिफिकेशन रीड कर सकते हो। देखिए अब हम इसमें बात करते हैं सिलेबस की, यानी इसका सिलेबस और एग्जाम पैटर्न कैसा है। देखिएगा यानी आपका जो पेपर होगा वो 100 मार्क्स का होगा और आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे, यानी ईच क्वेश्चंस आपका एक नंबर का रहेगा। और 4 सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिएगा जैसे कि पहला आपका इंग्लिश, इंग्लिश से आपके 25 क्वेश्चंस 20 मार्क्स के, 25 मार्क्स के पूछे जाएंगे। और दूसरा आपका मैथमेटिकल, यानी मैथमेटिक्स से आपके 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 25 मार्क्स के। और तीसरा आपका रीजनिंग, रीजनिंग से आपके 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 25 मार्क्स के। और इसके बाद आपका जीके जीएस, यानी जीएस सेक्शन से भी आपका 25 मार्क्स का पूछा जाएगा, 25 क्वेश्चंस रहेंगे। और देखिएगा वन अपॉन फोर की इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी।
और देखिएगा पेपर ज़्यादा टफ नहीं आता है, आपका मॉडरेट रहता है। यानी प्रिपरेशन के लिए आपके पास कंप्लीट तीन महीने से ज़्यादा है, यानी आपके पास जो समय है वो तीन महीने से ज़्यादा है, आप इजीली अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो। और देखिएगा जो आपको रीजनिंग, यानी जो आपको रीजनिंग कंप्लीट करना है, आप रीजनिंग के लिए अरिहंत बुक का यूज कर सकते हो, अरिहंत। और इंग्लिश के लिए आप डॉक्टर एस पी बख्शी की बुक का यूज कर सकते हो, यानी कि बहुत बेस्ट बुक है। और इसके अलावा आप मैथमेटिक्स के लिए Kiran publication, Kiran math book या nine five zero zero, ten five zero zero, आप किसी भी एक बुक का यूज कर सकते हो, क्योंकि इस बुक में एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए गए हैं। और देखिएगा, और आप जीके के लिए लूसेंट या फिर अरिहंत या फिर किरण की बुक का यूज कर सकते हो जीके सेक्शन के लिए, यानी कि आप तीन महीने में आसानी से एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हो और आप 2022 में एक अच्छी नौकरी अपने हाथ में ले सकते हो, गवर्नमेंट नौकरी अपने हाथ में ले सकते हो। चलिए, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।